हेलो Students, मैं हूं एस मनी सर पटना से, और आज हम बात करने वाले हैं मैथमेटिक्स में कैसे full mark लाया जाए, 100 में 100 नंबर कैसे लाया जाए, इसके बारे में। ये Students हैं, ऑलरेडी ला चुके हैं, कुछ टिप्स बताएंगे मैथ के एग्जाम को लेकर के, ध्यान से सुनिएगा। और जो ये टिप्स बताएंगे ना, एग्जाम के पहले या शुरू से भी इस चीज को जरूर करिएगा, क्योंकि एक होता है ना बच्चों की थोड़ा सा टिप्स और स्ट्रैटेजी अपनाने से कि हम ये करेंगे, ये करेंगे, ये करेंगे, तो इससे ज्यादा अच्छा नंबर आने की संभावना इस तरह का क्वेश्चन करेंगे, क्योंकि इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे, किस तरह का क्वेश्चन लॉन्ग आंसर क्वेश्चन में पूछता है, ग्राफ से पूछता है, इस सब के बारे में बात करेंगे। तो इन, इस वीडियो को अंतिम तक देखिएगा, अच्छा लगेगा तो स्टेटस में लगाइएगा, फ्रेंड्स को शेयर करिएगा। और हाँ मेरे Students, आगे किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए जरूर बताइएगा। और ये मेरे स्टूडेंट रह भी चुके हैं, पहले ला भी चुके हैं, टॉपर भी बन चुके हैं बोर्ड का, तो ये पॉजिटिव पॉइंट है इनके लिए। तो मैं बात करता हूं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और ना दो चार वीडियो को चैनल के अंदर जाकर देखिएगा तो आपको इस चैनल के बारे में डिटेल पता चलेगा कि इसमें क्या क्या मिलता है। AimingHigh हिंदी चैनल का नाम है, तो आपको फायदा मिलेगा, स्टडी आपके स्ट्रांग होगी। तो सबसे पहला क्वेश्चन है कि आप ये बताइए कि मैथ में जैसे आपका full mark आया था, तो आप मुझे ये बताइए कि कैसे करके एग्जाम टाइम में क्या-क्या करना चाहिए मैथ के लिए शशिकांत।
मैथ के लिए सर ये तो इम्पोर्टेंट है कि पूरा चैप्टर का फार्मूला आपको याद होना चाहिए, नहीं याद है तो याद करना पड़ेगा सर पूरा फार्मूला।
मतलब एग्जाम के अगर एग्जाम आने वाला है, दो चार दिन समय बचा है, तो पूरा फॉर्मूला रिवीजन होना चाहिए, याद होना चाहिए।
हाँ सर। याद रिवीजन होना चाहिए, याद होना चाहिए।
अगर याद नहीं है तो शुरू से याद करिए, एग्जाम का टाइम आ गया तो रिवीजन करिए दो चार दिन पहले, मतलब मस्ट है।
यस सर। हाँ, कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए किस टाइप का मैथ आता है, कैसे बनता है फार्मूला से बेस्ट। उसके बाद आप <clears throat> दस साल दस साल का पीछे का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कीजिए किसी गैस पेपर या किसी भी बुक से आप ऑब्जेक्टिव बनाते रहिए मैथ का, जितना अलग अलग टाइप का क्वेश्चन दिया होता है ऑब्जेक्टिव में, आप उससे बनाते रहिए।
अच्छा, यहां पे रोकेंगे थोड़ा सा। मैथ में जो बोले कि 10 साल का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करे, उसमें ज्यादा ऑब्जेक्टिव बोल रहे हैं, तो ऑब्जेक्टिव ज्यादा करे कि सब्जेक्टिव ज्यादा करे?
यस सर। ऑब्जेक्टिव पे ऐसे तो दोनों इम्पोर्टेंट है सर, लेकिन ऑब्जेक्टिव पे ज़्यादा, हाँ ज़्यादा ध्यान दें।
ऑब्जेक्टिव पे ज्यादा ध्यान देना चाहिए, उसमें हर तरह का क्वेश्चन आ जाता है ना, हर तरह का फॉर्मूला आ जाता है।
ऑब्जेक्ट हर तरह का क्वेश्चन होता है। यस सर।
मतलब कि 10 साल का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन निकालिए और उससे ऑब्जेक्टिव मैथ के लिए करिए, पूरा फॉर्मूला रिवीजन करिए, ठीक है। अच्छा, और कुछ पॉइंट कुछ भी?
यही है सर कि ट्वेल्थ में मैथ में सर कुछ क्वेश्चंस होते हैं जो फिक्स होते हैं। कैलकुलस पर ज़्यादा ध्यान दीजिए क्योंकि कैलकुलस से ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं मैथ में।
हाँ हाँ,
और पाँच नंबर में कैलकुलस से इंटीग्रेशन में, कैलकुलस में इंटीग्रेशन में बाई पार्ट से क्वेश्चन रहता है एक हमेशा।
इंटीग्रेशन बाय पार्ट, हिंदी में उसको क्या बोलते हैं?
हाँ सर, हाँ, खंडसा विधि बोलते हैं इसको शायद।
खंडसा विधि बोलते हैं।
हाँ, लगभग हर साल पूछा है सर, तो इसकी संभावना बनती है। और एक
मतलब इंटीग्रेशन बाय पार्ट के क्वेश्चन को बना लीजिए ना, जो रहता है कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी होता है जो कि इस तरह का क्वेश्चन पूछेगा, तो उसको जरूर बना लीजिए।
हाँ हाँ सर। हाँ सर।
और एक ग्राफ से क्वेश्चन पक्का रहेगा सर, ग्राफ पाँच नंबर में आता है सर।
दो नंबर में कि पांच नंबर में? पांच नंबर में रहता है।
हाँ, ग्राफ से क्वेश्चन आता है, यही है सर।
अच्छा हाँ, मतलब ग्राफ देख लीजिए, मतलब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखेंगे तो इससे भी पता चल जाएगा ज्यादा रिपीट कर रहा है, ज्यादा पूछ रहा है।
हम्म। पता चल जाए कौन सा क्वेश्चन ज़्यादा रिपीट कर रहा है, किस टॉपिक से पूछ रहा है, किस चैप्टर से। हाँ सर, पता चल जाता है।
अच्छा, एट्टी ट्वेंटी रूल जो मैथ में होता है, मतलब ऐसा कि जैसे आपने कैलकुलस के बारे में बताया कि कैलकुलस जो है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
यस, ज़्यादा पूछ
फिजिक्स के बारे में मैंने वीडियो बनाया है ऑलरेडी एट्टी ट्वेंटी रूल के बारे में, बच्चों को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ये वीडियो के अंतिम में दे दूंगा, देख लीजिएगा।
यस सर।
वीडियो के लास्ट में कार्ड में लगा दूंगा कि एट्टी ट्वेंटी रूल फिजिक्स के लिए क्या, क्या है। तो मैथ के लिए भी वो टॉपिक सजेस्ट करना चाहेंगे कि एग्जाम के दो चार दिन पहले कौन सा टॉपिक पढ़ें।
जिन्होंने सर तैयारी नहीं की है उनके लिए यही कहूँगा कि कैलकुलस पर ज़्यादा ध्यान दीजिए सर। जो चैप्टर है चार पाँच छः सात शायद है कैलकुलस का, इन इस पर ध्यान दीजिए।
हाँ हाँ,
और
क्योंकि देखिए ऑब्जेक्टिव की बात करें तो ऑब्जेक्टिव तो पूरे से बिखेर के पूछता है, बिखेर के पूछता है, वो हर एक चैप्टर से पूछता है, तो वो अलग।
बुखेर से, हाँ पूरे बुक से, बुक बुक से ही पूछते हैं। यस सर।
लेकिन सब्जेक्टिव और पांच नंबर में ऐसा होता है जैसे फिजिक्स में ऑप्टिक्स रे ऑप्टिक्स हुआ, उससे ज्यादा पांच नंबर वाला पूछता है।
हाँ सर।
चैप्टर वन टू हो गया इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, उससे ज्यादा पांच नंबर वाला पूछता है उधर से, और बाकी सब्जेक्ट से कम पूछता है, ना के बराबर पूछता है।
हाँ सर। हम्म, इसी तरह मैथ में भी है सर, कैलकुलस से थोड़ा ज़्यादा पूछता है पाँच नंबर में।
कैलकुलस मतलब जो चैप्टर भी बोले कौन,
हाँ, इंटीग्रेशन से
नहीं चैप्टर नंबर आपने क्या बताया?
चार पाँच छः सात ये कैलकुलस का चैप्टर है सर।
अच्छा, उस पर ज्यादा ध्यान देने के लिए बोल रहे हैं बच्चा को ना, एग्जाम के एक दिन पहले दो दिन पहले उसको रिवीजन करे।
हाँ। हाँ। हाँ सर।
अच्छा, और कोई पॉइंट अगर बच्चा को बताना चाहेंगे कि एग्जाम में हॉल जाते वक्त क्या क्या बात ध्यान रखें, तो ये सब कुछ?
यही कि जाते वक्त आप जब पेपर लिख रहे हैं तो सर ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है, मतलब कि क्या होगा पेपर में, फ्री माइंड से लिखना है अब।
हाँ हाँ, फ्री माइंड से लिखना है।
हाँ सर, ये इससे ज़्यादा कभी कभी होता है जैसे कुछ क्वेश्चन नहीं आते हैं तो हम मतलब टेंशन में हो जाते हैं, इस ध्यान नहीं ध्यान नहीं देना है सर।
अच्छा
मतलब जो आ रहा है क्वेश्चन उसको पहले करना चाहिए, जो नहीं आ रहा है उसको आप बाद में लिख लीजिए।
हाँ लिखिए, हाँ ठीक है। चलिए ये सब कुछ पॉइंट था मेरे बच्चों, तो ये मैथ के लिए था कि कैसे कैसे क्या करना चाहिए। रिपीट कर दूं, इन्होंने कहा एग्जाम के पहले सारा फार्मूला, क्योंकि मैथ तो फार्मूला होता है, तो फार्मूला आपको याद होना चाहिए, रिपीट होना चाहिए। और कोई भी गेस पेपर हो, बुक हो, उससे पूरा ऑब्जेक्टिव जरूर बनाइए, ऑब्जेक्टिव तो पक्का बनाइए।
Yes sir.
प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पीछे के आठ दस साल का बना लीजिए टोटल।
Yes sir, yes sir.
तीन तीन घंटे समय स्लॉट बना के, ढाई ढाई घंटे का ना
हाँ, एग्जाम का मतलब माहौल बना के आप, हाँ ये सोच के लिखिए कि मैं एग्जाम में लिख रहा हूँ।
माहौल बना के कि ढाई घंटा बैठना है एकदम टेबल पे और उसको एकदम एग्जाम दे रहा हूं।
यस सर, ऐसे प्रैक्टिस कीजिए।
हाँ प्रैक्टिस करिए, तो प्रीवियस ईयर बना लीजिए। कैलकुलस का रिवीजन ज्यादा करिए, इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स और जो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जैसे ग्राफ बता, और भी कोई इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है उससे आप क्वेश्चन करिए।
हाँ सर, वेक्टर से वेक्टर से वेक्टर हो गया, डिटर्मिनेंट मैट्रिक्स ये भी आता है पाँच नंबर में।
वेक्टर से पूछता है, क्वेश्चन आता है।
हाँ सर।
अच्छा, जो जो इंपॉर्टेंट है उस पर करिए। तो I hope students कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आपका सारे बच्चों का एग्जाम बहुत अच्छा जाए, यही भगवान से कामना करेंगे। और मैं बड़ा भाई हूं और आप सारे छोटे भाई को ऐसे ही मदद कर रहा हूं और ऐसे ही करते भी रहूंगा। बस आप लोग अच्छा करिए लाइफ में। जैसे ये नौकरी कर लिए, मैंने बताया था पीछे की वीडियो में, गवर्नमेंट जॉब भी हो गया, टॉपर भी बने, एक ही साल में ट्वेल्थ का टॉपर करके जॉब सब कर लिए, गवर्नमेंट जॉब। अगुआ अगुआ भी आना शुरू हो जाएगा शादी विवाह के लिए। तो आप लोगों का भी जिंदगी सफल हो।
दिल लगा के पढ़िए, मन लगा के पढ़िए। मिलता हूं आप लोगों से अगले क्लास में। जय हिंद, वंदे मातरम। थैंक यू मेरे Students, दिल लगा के पढ़िएगा। Thank you.